Hello students, I am Shweta, your maths teacher. आज हम अपना एक नया टॉपिक समझेंगे जिसका नाम है यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट। देखो, जो आपकी नेक्स्ट एक्सरसाइज है 3.4, ये पूरा इस टॉपिक पे ही बेस्ड है और मैं कहूँ कि ये इस टेबल पे बेस्ड है तो वो ज़्यादा सही रहेगा। अगर आपको ये टेबल समझ आ गई तो इसका मतलब आपको पूरी एक्सरसाइज आ गई। तो मैं आपको पहले ये टेबल ही समझा रही हूँ ताकि आपको एक्सरसाइज में कोई प्रॉब्लम ना आए। देखो, यूनिट ऑफ मेजरमेंट का मतलब है, आपको पता है हर एक चीज़ की अपनी अपनी यूनिट होती है। मीटर, लीटर, ग्राम, सबकी अलग अलग होती है। जैसे आप दूध को अगर मैं कहूँ कि मुझे मेजर करके बताओ तो आप मीटर और ग्राम में नहीं करते हो, लीटर में करते हो। अगर मैं आपसे कहूँ कि किसी पर्टिकुलर क्लोथ को मुझे मेजर करके बताओ तो आप लीटर और ग्राम में नहीं करोगे, मीटर में करते हो। चार मीटर, छः मीटर, दस मीटर, है ना। ऐसी दूध एक लीटर, दो लीटर ऐसी करते हो ना। तो इन सब की हर एक चीज़ की अपनी अपनी यूनिट होती है मेजर करने की, ठीक है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, ये मेजरमेंट टेबल समझनी है। मेजरमेंट टेबल है क्या, देखो तीन की टेबल बना रखी है। मीटर जो लेंथ के लिए, किसी भी चीज़ की लेंथ के लिए हम मीटर का यूज़ करते हैं, मास के लिए ग्राम का, कैपेसिटी के लिए लीटर का। तो ये उन्हीं तीनों की टेबल है। है कैसे, ये मैं आपको बता रहा हूँ। बीच में हमने यहाँ लिखा है सबसे बड़ी यूनिट होती है kilometre, then hectometre, decametre, metre, decimetre, centimetre, millimetre. I repeat, kilometre, hectometre, decametre, metre, decimetre, centimetre, millimetre. ये बड़ी से छोटी यूनिट है। आपको ये एरो दिख रहा होगा लिखा हुआ है लार्जर टू स्मॉलर। सिमिलरली अगर मैं मास वाली यूनिट्स देखूं तो kilogram, hectogram, decagram, gram, decigram, centigram, milligram, ठीक है। Then kilolitre, hectolitre, decalitre, litre, decilitre, centilitre, millilitre, ठीक है। तो इन सब के आपको शॉर्ट फॉर्म्स दे रखी हैं। अब ये टेबल का क्या यूज़ है वो इस एक्सरसाइज में वो हमें देखना है। आपको क्या करना है, इसमें कुछ यूनिट्स को दूसरी यूनिट में कन्वर्ट करना है। जैसे किलोमीटर को मीटर में करना है या डेसीमीटर में करना है या सेंटीमीटर में करना है या मिलीमीटर में करना है। उसी तरीके से ग्राम को किलोग्राम में करना है, मिलीग्राम में करना है, सेंटीग्राम में करना है, तो ऐसे कन्वर्ट करना है। अब ये कन्वर्जन होगा कैसे, देखो क्या करना है, ये आपको एरो दिख रहा है, इसका मतलब है हम ये जंप कर रहे हैं इस टेबल पे। कैसे, अगर मैं किलोमीटर से हेक्टोमीटर पे जा रही हूँ तो एक जंप कर रही हूँ और सीधा जा रही हूँ, बड़ी से छोटी यूनिट की तरफ जा रही हूँ, या फिर आप ऐसे समझ लो ऐसे हम सीधा जा, जाएंगे अपने राइट हैंड साइड की साइड अगर हम देखें तो सीधा जा रहे हैं ना राइट हैंड साइड की तरफ, और ऐसे में हम उल्टा जा रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड की तरफ। तो अगर जब भी हम सीधा जाएंगे ना तो मल्टीप्लाई करेंगे और जब भी हम उल्टा जाएंगे तो डिवाइड करेंगे। ये तो हमें पता चल गया मल्टीप्लाई और डिवाइड कब करेंगे, अब किससे करेंगे ये कैसे पता चलेगा।
ये कैसे चलेगा? जितने जंप करेंगे ना उतने से करेंगे। अगर हमने किलोमीटर से हेक्टोमीटर पे जाना है, एक जंप किया मतलब टेन से मल्टीप्लाई। अगर हमें किलोमीटर से मीटर पे जाना है, कितने जंप किए? वन थ्री, तीन जंप किया ना तो वन के आगे तीन जीरो लगाएंगे, मतलब थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। सीधा जा रहे हैं, मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई किससे करेंगे? जितने जंप कर रहे हैं उतनी जीरो लगानी है वन के आगे। एक जब उल्टा जा रहे हैं तब वाला भी सीख लेते हैं। मान लेते हैं हम सेंटीलीटर से लीटर पे आ रहे हैं तो कितने जंप कर रहे हैं? वन टू, तो इतना तो पता है डिवाइड करेंगे क्योंकि हम उल्टा जा रहे हैं, है ना। अब किससे करेंगे? दो बार जंप किया है ना तो वन के आगे दो डिजिट जीरो लगाएंगे, हंड्रेड हो गया, तो हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे जो नंबर हमें दे रखा होगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये टेबल आपको याद होनी चाहिए, तभी आपको ये पता रहेगा कि हम सीधा जा रहे हैं या उल्टा जा रहे हैं और कितने जंप कर रहे हैं। अगर आपने ये टेबल में यूनिट्स, इनको यूनिट्स को आगे पीछे लिख दिया, मतलब हेक्टोमीटर बाद में लिख दिया, डेकामीटर पहले लिख दिया, तो भी गलत है। बिल्कुल ये यूनिट टेबल ऐसे ही याद करनी है आपको, ठीक है। तो आप पहले क्लास वर्क रजिस्टर में ये टेबल बनाओगे, हेडिंग ये डालोगे कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स, ठीक है। देन ये टेबल बनाओगे। अब हम एक्सरसाइज करते हैं। मैं एक्सरसाइज आपको देखो इस टेबल की हेल्प से करवाती हूँ। One metre is equal to dash millimetre. Metre से मिलीमीटर में जाना है, देखो सीधा जा रहे हैं, कितने जंप कर रहे हैं, वन टू थ्री, तो वन लिखेंगे आगे तीन जीरो लगा देंगे, ठीक है। One decametre is equal to dash centimetre, कहाँ पर है हम? डेकामीटर पे, यहाँ पर कहाँ जाना है? सेंटीमीटर पे। काउंट करो कितने जंप किए, वन टू थ्री, तीन जंप किए, वन के आगे तीन जीरो। वन किलोग्राम, आप ग्राम वाले पे आ जाओ, वन किलोग्राम में कितने मिलीग्राम है, बिल्कुल लास्ट पे जाना है, यहाँ पर हम कितने जंप करेंगे, one two three four five six, तो वन के आगे सिक्स जीरो, ठीक है। One decilitre is equal to dash millilitre, यहाँ है डी एल, डेसीलीटर पे, मिलीलीटर पे जाना है, वन टू, आगे सीधा ही जा रहे हैं, दो, दो बार जंप किया हंड्रेड। वन कौन सा ई पार्ट है, one hectogram is equal to dash milligram, यहाँ पर है हम, यहाँ पर जाना है, काउंट कर लेते हैं, one two three four then five, कितने जंप किए फाइव, तो फाइव जीरो लगा दी वन के आगे। One litre, litre litre, litre से कहाँ जाना है, सेंटीलीटर पे, वन टू, दो जंप किए हंड्रेड, ठीक है। ये तो सिंपल था, फिल इन द ब्लैंक्स, ये भी आपको क्लास वर्क रजिस्टर में करना है, मैंने आपको मेंशन कर दिया यहाँ, do in class work register, ठीक है। नेक्स्ट है, आप कन्वर्ट करना है, ये रहा, आप क्वेश्चन है, आपको डिजिट्स दे रखी है, twenty point nine zero kilometre into centimetre, kilometre को सेंटीमीटर में करना है, किलोमीटर और सेंटीमीटर, सीधा जा रहे हैं, जंप कितने कर रहे हैं, one two three four five, तो वन के आगे फाइव जीरो लगा के मल्टीप्लाई करेंगे, ये रहा पहले लिखेंगे वन किलोमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो ठीक है वन लाख सेंटीमीटर होते हैं। अब इतने में कितने होंगे, ये किलोमीटर लिखा है, कट नहीं किया हुआ, कहीं आप सोचो कट किया हुआ है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ से पॉइंट हटाएंगे, दो डिजिट है तो दो जीरो लगाएं। ये पॉइंट वाली मैंने हंड्रेड लिखा है, टेबल वाला कोई हंड्रेड नहीं है, वो यहाँ पर लिख चुकी हूँ मैं। इन दो जीरो से दो जीरो कट गई, इसको इससे मल्टीप्लाई करके लिख दिया, ठीक है। बी पार्ट में आपसे कह रहा है सिक्सटी मिलीलीटर से किलोलीटर पे जाना है, मिलीलीटर ये रहा, अब कहाँ जाना है, किलोलीटर पे, उल्टा जा रहे हैं आप देखो। अब डिवाइड करना है, मतलब one two three four five six, one के आगे सिक्स जीरो लगा के डिवाइड करना है। किसको डिवाइड करना है, सिक्सटी को। तो ये रहा, पहले लिखेंगे वन मिलीलीटर में वन अपॉन जितनी भी ये सिक्स जीरो लगा के इतने टेन लाख मतलब किलोलीटर है, तो सिक्सटी मिलीलीटर, मिलीलीटर में कितने होंगे, सिक्सटी को इससे डिवाइड कर देंगे, उल्टा जा रहे थे ना तो डिवाइड करेंगे, तो जीरो से जीरो कट गया। अब देखो ये मैंने पॉइंट कैसे लगाया, ये भी सीखो। अब कितनी जीरो है नीचे, एक दो तीन चार पाँच, तो ऊपर से पाँच डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाते हैं, लेकिन ऊपर पाँच डिजिट है ही नहीं, ऊपर सिर्फ एक ही डिजिट है सिक्स, तो पाँच मैंने खुद बनाई है, एक बाकी जीरो लगाते चलो, दो तीन चार पाँच बन गई, अब पॉइंट लगा दिया। आगे आप किसी भी डिजिट के आगे कितनी भी ज़ीरो ले सकते हो, ये मैंने आपको पिछली एक्सरसाइज में भी बताया था। और डेसिमल के बाद भी आप ज़ीरो ले सकते हो किसी भी नंबर के पीछे, कितनी भी। तो मेरे को यहाँ पाँच जीरो थी तो पाँच डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाना था, एक मेरे पास थी, चार डिजिट मैंने खुद बना ली और पॉइंट लगा दिया, आगे लिख दिया किलोलीटर, ठीक है। C part 45.76 decigram into decagram, decigram से डेकाग्राम पे जाना है, यहाँ से यहाँ जाना है, उल्टा जा रहे हैं, कितना वन टू, इसका मतलब डिवाइड करेंगे और किससे, दो जीरो लगा के हंड्रेड से, तो वन डेसीग्राम में वन अपॉन हंड्रेड डेकाग्राम, तो इतने में कितने होंगे, ये वा, ये वाला हंड्रेड तो टेबल वाला है जो हम पीछे जा रहे थे। अब पॉइंट हटाएंगे, दो डिजिट है तो दो जीरो ये भी तो लगेगी पॉइंट के, तो ये वो वाला हंड्रेड है, तो कितना हो गया, चार जीरो हो गई, तो चार डिजिट छोड़ो फिर, एक दो तीन चार बन रही है, चार, चार डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा दिया, ठीक है। तीन पार्ट आप होमवर्क में करोगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कंप्लीट करना है, ये मैंने आपको डायरेक्ट नहीं फिल करवाया, सॉल्व करवा के करवाया, आपको भी ऐसे ही करना है। एक ही पार्ट होमवर्क में दिया है इसका मैंने आपको। 256 मीटर, मीटर को पहले सेंटीमीटर में चेंज करना है, फिर मिलीमीटर में चेंज करना है। तो चलो देखते हैं, मीटर से पहले सेंटीमीटर पे जाना है तो कितने जंप किए हैं, दो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि सीधा जा रहे हैं। मीटर से मिलीमीटर पे जाना है, कितने जंप किए, तीन, सीधा जा रहे हैं तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अब देखो कैसे किया है, कहाँ गया, दोनों में चेंज करना है। वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं तो टू फिफ्टी सिक्स मीटर में कितने होंगे? इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया। सिमिलरली वन मीटर में वन थाउज़ेंड मिलीमीटर होते हैं तो टू फिफ्टी सिक्स मीटर में कितने होंगे? इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया। मतलब इसी नंबर को दोनों में कन्वर्ट करना था, सेंटीमीटर में भी और मिलीमीटर में भी, ठीक है? सेकेंड पार्ट है आपके पास three four four six milligram. Milligram को ग्राम में भी कन्वर्ट करना है, किलोग्राम में भी। चलो देखते हैं। मिलीग्राम ग्राम में भी करना है, किलोग्राम में भी, उल्टा जा रहे हैं, डिवाइड करेंगे। एक, दो, तीन, तो ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, तीन जीरो लगाएँगे, और फिर एक, दो, तीन और है आगे। किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए किससे डिवाइड करेंगे? टेन लाख से डिवाइड करेंगे, क्योंकि सिक्स जीरो हो जाएँगे, ठीक है। चलो अब सॉल्यूशन देखते हैं। One milligram is equal to one upon thousand gram, तो three four four six milligram में कितने होंगे? थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, अभी बोला था तीन जंप किए थे पहली बार में, तो तीन डिजिट छोड़ी, वन टू थ्री और पॉइंट लगा दिया, ठीक है। अब मिलीग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए कितने जंप किए थे? सिक्स टाइम्स, तो सिक्स जीरो लगेंगे। अब पॉइंट कैसे लगेगा? नीचे सिक्स जीरो है और यहाँ मेरे पास चार ही जीरो है, तो मुझे छः नंबर चाहिए, तो एक दो तीन चार तो लिख दिए, दो मैंने खुद बना दिए, पाँच छः और पॉइंट लगा दिया। फिर बोल रहा हूँ आप डिजिट के आगे कितनी भी जीरो खुद से लगा सकते हो, पर ये नहीं है जितनी मर्जी लगा दो, जितनी ज़रूरत हो उतनी लगाना, ठीक है। देन सी होमवर्क में करना, D part, D part direct किया है मैंने, आसान था इसलिए मैंने डायरेक्ट कर दिया। देखो आपको यहाँ पॉइंट में दे रखा और कह रहा है किलोमीटर और मीटर में कन्वर्ट करो, तो पॉइंट से जो पहले वाला नंबर है वो किलोमीटर है, one one eight kilometre. Point के बाद वाला नंबर मीटर होता है, लेकिन हम यहाँ तीन डिजिट लिखते हैं, क्यों? यहाँ मीटर है ना, इसके बाद तीन यूनिट है ना, तो हम यहाँ तीन डिजिट लिखते हैं, यहाँ दो ही लिखे हैं, सेवन और फाइव, तो एक जीरो खुद लगा देते हैं, सेवन फाइव जीरो। तो किलोमीटर में कितना आएगा? वन वन एट, और यहाँ कितना आएगा? सेवन फाइव जीरो। ये रहा, ये मैंने आपका डायरेक्ट किया है, one one eight kilometre plus seven five zero metre, ठीक है। नेक्स्ट समझते हैं, six seven five five gram, gram को पहले किलोग्राम में करना है और ग्राम मतलब ग्राम में तो दे ही रखा है, किलोग्राम में करना है ये तो समझ में आता है, प्लस ग्राम लिखा है, ग्राम को एक ग्राम में कैसे कन्वर्ट करें? तो चलो पहले किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है ना, फिर देखेंगे। ग्राम से किलोग्राम पे जाना है, वन टू थ्री, उल्टा जा रहे हैं ना, तो डिवाइड करेंगे किससे? तीन बार जंप किया है तो थाउजेंड से, वन के आगे तीन जीरो लगेंगे, तो चलो थाउजेंड से इसको हम डिवाइड कर देते हैं। One gram is equal to one upon thousand kilogram, ये मैंने लिखा और डिवाइड कर दिया, मेरा आया six point seven five five, तीन जीरो थी, तीन डिजिट छोड़ी, पीछे से काउंट करके और पॉइंट लगा दिया। किलोग्राम में तो ये कन्वर्ट हो गया। दूसरा क्या कह रहा था, ग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करो, तो देखो अभी मैंने आपको बोला पॉइंट से पहले वाला किलोग्राम होगा, पॉइंट के बाद वाला ग्राम होता है।
हो गया कन्वर्ट। इसका मतलब इसका आंसर है six K G seven five five gram. तीन डिजिट है पॉइंट के बाद तो कोई जीरो लगाने की हमें ज़रूरत ही नहीं है। तो वो इसलिए कह रहा था कि सिक्स सेवन फाइव फाइव को किलोग्राम और ग्राम दोनों में कन्वर्ट करो, तो ये ऐसे होते हैं कन्वर्ट, ठीक है। पॉइंट से पहले वाला किलोग्राम है और पॉइंट के बाद वाला ग्राम है, ठीक है। लास्ट, ये भी मैंने डायरेक्ट किया है, लास्ट वाला भी twenty eight point seven kilogram था, तो पॉइंट से पहले वाला तो किलोग्राम है, पॉइंट के बाद सेवन लिख दूँ खाली? नहीं, सेवन के बाद दो ज़ीरो लगा के लिखूंगी, तो सेवन ज़ीरो ज़ीरो ग्राम है, सेवन हंड्रेड ग्राम। हमेशा याद रखना पॉइंट के बाद तीन डिजिट होनी चाहिए, अगर नहीं है तो आप खुद बना लो बाद में एक ज़ीरो लगा के। तो इसका आंसर क्या आएगा, twenty eight kilogram plus seven hundred gram. तो ये भी मैंने आपका डायरेक्ट किया ये, ठीक है। तो इसी के साथ आज हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। आपका homework, maths homework complete and revise class work, do remaining part of exercise three point four. Remaining parts करने हैं, तीन या चार पार्ट्स दिए हैं, बाकी सारे मैंने करवाए हैं। काम कैसे करना है, आज की डेट डाल के हेडिंग डालोगे, unit of measurement, conversion of unit, table बनाओगे नीट एंड क्लीन। और ये टेबल अगर आप पेन से बना रहे हो तो पेन से बना सकते हो, बट नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। और ये लाइन जो प्रॉपरली डली है सब स्केल से, अगर आपको लग रहा है पेन से अच्छी नहीं बनेगी तो आप पेंसिल से बना लो पूरी टेबल। मुझे नीट एंड क्लीन टेबल चाहिए, आप कैसे भी बनाओ, पेन यूज़ करो या पेंसिल यूज़ करो, बस एक पेज पे एक टेबल होनी चाहिए, इसी के नीचे से कोई भी एक्सरसाइज शुरू नहीं करेगा। हॉरिजॉन्टल बनाओ, वर्टिकल बनाओ, आपकी मर्जी है। नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। और आप देख रहे हो इनके बीच में कितना कितना गैप है ताकि ये एरो बन सके। आपको भी इतना इतना ही गैप रखना है, ये नहीं है बिल्कुल किलोमीटर के पास में ही हेक्टोमीटर लिख दिया, ऐसे मत करना। प्रॉपर एरो दिखने चाहिए कि आप जंप कर रहे हो, ठीक है। तो नीट एंड क्लीन टेबल बनाना, उसके बाद एक्सरसाइज शुरू करोगे और ये पार्ट्स करोगे। ये भी क्लास वर्क रजिस्टर में ही करना है, मैंने लिख दिया है do in class work register. ये भी क्लास वर्क रजिस्टर में ही करना है, बुक में कोई फिल नहीं करेगा, सारा काम कॉपी में करना है। जो मैंने करवाया वो क्लास वर्क में, जो मैंने नहीं करवाया वो होमवर्क में, ठीक है। Thank you, have a nice day.